जैसे आप सभी देखो, संडे को भी बोला था रुक जाओ सब्र करो, सात तारीख, सात तारीख अभी गई नहीं है, कोई स्रोत तगड़ा है इसका मतलब। कल भी जब आप कह रहे थे कब आएगी कब आएगी, मैं बोला था आज ये आई है, लेखपाल की आई है, अनुदेशक की आई है, एक दो दिन रुक जाओ तुम्हें भी सूचना मिलेगी। मैं उसमें यह भी बता चुका था कि पहले भर्ती नहीं आएगी, पहले टेंडर आएगा। ये मैं साफ बोला था, पहले पहले भर्ती नहीं आएगी, पहले टेंडर आएगा। तो देखिए खुश हो जाइए, छब्बीस हजार तीन सौ बयासी पदों के लिए कुल मिला के छब्बीस हजार तीन सौ बयासी, जिनमें एक सौ बहत्तर तो फायरमैन के, छब्बीस दो सौ दस आरक्षी अर्थात कांस्टेबल के। इसके लिए निविदाएँ अथवा टेंडर जारी कर दिया है। टेंडर की जो लास्ट डेट है वो इन्होंने 27 जनवरी रखी है, मतलब 20 दिन के अंदर उस कंपनी को ये टेंडर भरना होगा। ज्यादा देरी भर्ती बोर्ड कर नहीं रहा। भर्ती बोर्ड का कहना क्या है? भर्ती बोर्ड कह रहा है मेल और फीमेल ये दोनों की है, समझे मेरी बात। सिविल पुलिस तो मेल और फीमेल दोनों की है। उसका कहना है कि देखो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह क्या होगा, 44 पेज का है कि इसमें कांस्टेबल मेल फीमेल जिसमें वैकेंसी छब्बीस हजार तीन सौ बयासी है, ये एजेंसियों से निविदा, याद रखिएगा online application OMR based written exam, ये परीक्षा ऑफलाइन होनी है, ये परीक्षा ऑफलाइन होनी है। तो इन्होंने पूरी काम के लिए डॉक्यूमेंट वेरीफाई, रनिंग वगैरह सब कुछ कराने के लिए यह सब कुछ माना है। इन्होंने बताया कि आपको क्वेश्चन बैंक तैयार करना होगा पाँच हजार क्वेश्चनों का, उसी में से क्वेश्चन क्या करेंगे, पेपर बनाएँगे। रिटन एग्जाम में 20 लाख के करीब बच्चे बैठने का अनुमान लगाया है। कितने बच्चे? इन्होंने कहा है कि अबाउट 20 लाख, इस बार हो सकता है 20 लाख से ज्यादा हो जाएँ। 20 लाख बच्चे और सीट छब्बीस हजार तीन सौ बयासी। इन सब के लिए ऑफलाइन ओएमआर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए इन्होंने निविदा आमंत्रित की है। क्या किए? निविदा आमंत्रित। जिस भी कंपनी ने बड़े लेवल पर एग्जाम कराए, तो जिसने पहले दो एग्जाम इकतालीस पांच सौ बीस और उनचास पांच सौ अड़सठ कराया है, उसी कंपनी वो दोबारा फॉर्म भरेगी, उसे मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एवरेज टर्नओवर कम से कम 200 करोड़ हो, तीन साल का पिछले का, तो ये तो या तो ये टीसीएस इसको कर पाएगी या फिर एनएसईआईटी जिसने जो ग्रुप डी करा रही है, और ये आपका जो है जिसने यूपीएसआई कराया था, ये दो कंपनी इसको करा पाएँगी। तो इसमें लगभग कितने करोड़ रुपए जमा करने होंगे इससे हमें मतलब नहीं है। 27 तारीख तक इसमें मांगा है, 20 लाख बच्चे इन्होंने उम्मीद जताई है, ऑफलाइन पेपर होगा और 27 तक इन्होंने ये, तो इसका मतलब अगर ये कंपनी चुन ली चुन ली जाती है तो फरवरी के अंत में फॉर्म जो आएंगे, देखो फॉर्म ऐसा हो सकता है कि ये पहले घोषणा कर दें, ये भर्ती की घोषणा कर दें कल बल में बोर्ड, या इस हफ्ते में भर्ती घोषित हो जाए और बेशक कह दे कि फॉर्म 1 मार्च से भरवाएंगे, ये कह दे कि फॉर्म बाद में भरवाएंगे, अभी केवल भर्ती का विज्ञापन, क्योंकि 20 दिन में ये निविदा, निविदा को चेक करने में 10-12 दिन, सेलेक्ट करने में, फिर वो अपना पूरा सिस्टम जमाने में, क्वेश्चन उनके पास बने हुए होते ही हैं, तो इसमें 20 ये और 30 वो, 50 दिन तो लगनी लगनी है। तो फरवरी का एंड चला गया, लेकिन तब तक हो सकता है कि आचार संहिता आ जाए, तो इसलिए बोर्ड क्या करेगा कि वो घोषणा पहले ही कर देगा। अब घोषणा ना भी करे तो तुम्हें पता चल गया कि छब्बीस हजार तीन सौ बयासी वैकेंसी आ गई, लाखों की संख्या में विद्यार्थी बैठेंगे और बहुत ही टफ कंपटीशन होगा। कम से कम इस तैयारी की बेहतर तैयारी के लिए आपको 90 से 120 दिन चाहिए, तो 50 दिन तो आपको यही मिल गए। जब तक आपके फॉर्म आएंगे, एक महीना फॉर्म भरने का होता है और एक महीने बाद उसके कम से कम एग्जाम होता है, तो 30 या 90 110 दिन, 110 या 120 दिन आपको मिल गए। अब सबको पता है 4 सब्जेक्ट हैं, हिंदी ऐसी करनी है कि किसी तुम्हारे कॉम्पिटिटर की ना हो।
अरे नमस्कार।